हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं MP police exam 2021 की तैयारी के लिए मॉडल सेट पेपर नंबर चौंसठ, जिसमें GK GS, science, current affair के महत्वपूर्ण प्रश्न लिए गए हैं, जो कि आने वाली एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहे। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस फुटबॉलर ने गोल्डन फुट पुरस्कार जीता है? पूछा गया आपसे, हाल ही में किस फुटबॉलर ने गोल्डन फुट पुरस्कार जीता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, क्रिस्टियानो रोनाल्डो। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने हाल ही में गोल्डन फुट पुरस्कार जीता है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल के प्रसिद्ध फुटबॉलर हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक दो, मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है? पूछा गया आपसे, मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, प्रभु राम चौधरी। मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री प्रभु राम चौधरी हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश के सीएम है शिवराज सिंह चौहान। मध्य प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस हैं मोहम्मद रफीक। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, हाल ही में किस देश ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है? पूछा गया आपसे, हाल ही में किस देश ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है? तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर चार, चाइना। चीन ने हाल ही में विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है। चीन की राजधानी है बीजिंग। चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। चीन की मुद्रा है रेनमिनबी और चीन के प्रधानमंत्री हैं श्री ली कियांग। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक चार, पोलावरम सिंचाई परियोजना किस नदी पर बनाई जा रही है? पूछा गया आपसे, पोलावरम सिंचाई परियोजना किस नदी पर बनाई जा रही है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, गोदावरी नदी पर। पोलावरम सिंचाई परियोजना के अंतर्गत आंध्र प्रदेश में गोदावरी नदी पर बांध का निर्माण किया जा रहा है। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक पांच, वर्ष सत्रह सौ चौहत्तर में प्रसिद्ध रोहिल्ला युद्ध में रोहिल्ला को अवध के किस नवाब ने हराया था? पूछा गया आपसे, वर्ष सत्रह सौ चौहत्तर में प्रसिद्ध रोहिल्ला युद्ध में रोहिल्ला को अवध के किस नवाब ने हराया था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, सुजाउद्दौला। वर्ष सत्रह सौ चौहत्तर में प्रसिद्ध रोहिल्ला युद्ध में रोहिल्ला को अवध के नवाब सुजाउद्दौला ने हराया था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक छह, निम्नलिखित में से सामान्यतः किस पोषक तत्व की कमी के कारण घेंगा रोग होता है? पूछा गया आपसे, निम्नलिखित में से सामान्यतः किस पोषक तत्व की कमी के कारण घेंगा रोग होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, आयोडीन की कमी के कारण घेंगा रोग होता है। हमारे शरीर में आयोडीन अवटु ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन थायरॉक्सिन से प्राप्त होता है और इसकी कमी से घेंगा रोग होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सात, हल्दी घाटी के युद्ध में किस सम्राट की सेना से महाराणा प्रताप ने युद्ध किया था? पूछा गया आपसे, हल्दी घाटी के युद्ध में किस सम्राट की सेना से महाराणा प्रताप ने युद्ध किया था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, अकबर की सेना से। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 को महाराणा प्रताप तथा अकबर की सेना के बीच में हुआ था। महाराणा प्रताप के सेना की तरफ से सेनापति हमीद खां था, जबकि मुगल सेना का नेतृत्व मानसिंह कर रहा था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक आठ, उत्प्रेषण देश या उत्प्रेषण से क्या अभिप्राय है? पूछा गया आपसे, उत्प्रेषण देश या उत्प्रेषण से क्या अभिप्राय है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, प्रमाणित करना या जानकारी देना। उत्प्रेषण देश या उत्प्रेषण से अभिप्राय है प्रमाणित करना या जानकारी देना। मौलिक अधिकार के रक्षण हेतु अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय को पांच तरह की रिट जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है और उत्प्रेषण देश या उत्प्रेषण उन्हीं में से एक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, भारत में सैन्य सेवाओं के लिए सर्वोच्च पुरस्कार निम्नलिखित में से कौन सा है? पूछा गया आपसे, भारत में सैन्य सेवाओं के लिए सर्वोच्च पुरस्कार निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर एक, परमवीर चक्र। भारत में सैन्य सेवाओं के लिए सर्वोच्च पुरस्कार परमवीर चक्र है। युद्ध काल में भारत का सर्वोच्च सम्मान परमवीर चक्र है तथा शांति काल का सर्वोच्च सम्मान अशोक चक्र है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दस, निम्नलिखित में से कौन सा वनस्पति जगत का हार्मोन नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा वनस्पति जगत का हार्मोन नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन हार्मोन मानव में अवटु ग्रंथि से निकलता है, यह शरीर में वृद्धि को प्रभावित करता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारह, निम्नलिखित में से मानव शरीर की किस प्रणाली से नेफ्रॉन संबंधित है? पूछा गया आपसे निम्नलिखित में से मानव शरीर की किस प्रणाली से नेफ्रॉन का संबंध है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, उत्सर्जन प्रणाली। मानव शरीर की उत्सर्जन प्रणाली से नेफ्रॉन का संबंध है। नेफ्रॉन मानव के वृक्क का महत्वपूर्ण भाग है। मनुष्य एवं अन्य स्तनधारियों में एक जोड़ा वृक्क पाया जाता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बारह, सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? पूछा गया आपसे सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, विटामिन डी। सूर्य की किरणों से विटामिन डी प्राप्त होता है। विटामिन की खोज फंक ने की थी। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। विटामिन डी का संश्लेषण सूर्य के प्रकाश के द्वारा त्वचा के कोलेस्ट्रॉल द्वारा होता है।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तेरह, किसमें प्रकाश की गति सर्वाधिक है? पूछा गया आपसे चार ऑप्शन देकर किसमें प्रकाश की गति सर्वाधिक है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, निर्वात में प्रकाश की गति सर्वाधिक होती है। वायु व निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। प्रकाश के वेग की गणना सर्वप्रथम रोमर ने की थी, इसे भी आपको याद रखना है, या भी आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह, पारंपरिक लोक नृत्य गोटीपुआ किस राज्य से संबंधित है? पूछा गया आपसे पारंपरिक लोक नृत्य गोटीपुआ किस राज्य से संबंधित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, ओडिशा राज्य से। पारंपरिक लोक नृत्य गोटीपुआ का संबंध ओडिशा राज्य से है। ओडिशा का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य ओडिसी है। ओडिशा राज्य की राजधानी है भुवनेश्वर। ओडिशा के सीएम है नवीन पटनायक। ओडिशा के गवर्नर हैं गणेशी लाल और ओडिशा के वर्तमान चीफ जस्टिस हैं एस मुरलीधर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक पंद्रह, निम्नलिखित में से कंप्यूटर भाषा कोबोल का आविष्कार किसने किया था? पूछा गया आपसे निम्नलिखित में से कंप्यूटर भाषा कोबोल का आविष्कार किसने किया था, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, ग्रेस मूरे होपर। कंप्यूटर भाषा कोबोल का आविष्कार ग्रेस मूरे होपर के द्वारा किया गया था। कोबोल का फुल फॉर्म होता है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। इसका विकास 2002 में ग्रेस मूरे होपर ने किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सोलह, राष्ट्रपति के चुनाव से उत्पन्न सभी संदेहों और विवादों की जांच करने और निर्णय करने की शक्तियां किसमें निहित है? पूछा गया आपसे राष्ट्रपति के चुनाव से उत्पन्न सभी संदेहों और विवादों की जांच करने और निर्णय करने की शक्तियां किसमें निहित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, सर्वोच्च न्यायालय। राष्ट्रपति के चुनाव से उत्पन्न सभी संदेहों विवादों की जांच करने की शक्तियां सर्वोच्च न्यायालय में निहित है। भारत की न्यायिक व्यवस्था इकहरी और एकीकृत है, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय शिखर पर भारत का सर्वोच्च न्यायालय है। उच्चतम न्यायालय का वर्णन संविधान के अनुच्छेद 124 में किया गया है। उच्चतम न्यायालय दिल्ली में स्थित है और उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को उसके पद की शपथ राष्ट्रपति के द्वारा दिलाई जाती है। इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सत्रह, दक्षिण भारत का पहला बंदरों के बचाव के लिए पुनर्वास केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? पूछा गया आपसे दक्षिण भारत का पहला बंदरों के बचाव के लिए पुनर्वास केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, तेलंगाना। दक्षिण भारत का पहला बंदरों के बचाव के लिए पुनर्वास केंद्र तेलंगाना में स्थापित किया जा रहा है। तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। तेलंगाना के सीएम है के चंद्रशेखर राव। तेलंगाना के गवर्नर हैं तमिलिसाई सौंदरराजन और तेलंगाना के चीफ जस्टिस है हिमा कोहली।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक अठारह, गजरा राजे चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे गजरा राजे चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, ग्वालियर में। गजरा राजे चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर में स्थित है। गजरा राजे मेडिकल कॉलेज 1946 में स्थापित मध्य प्रदेश राज्य का भारत का पहला मेडिकल कॉलेज है, इसे आपको याद रखना है। गजरा राजे मेडिकल कॉलेज 1946 में स्थापित मध्य प्रदेश का पहला मेडिकल कॉलेज है, यह आपको याद होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक उन्नीस, भारत की मीठे पानी की झील कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? पूछा गया आपसे भारत की मीठे पानी की झील कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, आंध्र प्रदेश राज्य में। भारत की मीठे पानी की झील कोलेरू झील आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील जम्मू कश्मीर में स्थित बुलर झील है तथा सबसे बड़े खारे पानी की झील चिल्का झील है तथा भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील सिक्किम की चोलामू झील है, इसे भी आपको याद रखना है। तो इन तीनों के बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बीस, मलक्का जल डमरू मध्य किन दो भूभागों को अलग करता है? पूछा गया आपसे मलक्का जल डमरू मध्य किन दो भूभागों को अलग करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, मलय प्रायद्वीप तथा इंडोनेशिया का द्वीप सुमात्रा। मलक्का जल डमरू मध्य मलय प्रायद्वीप तथा इंडोनेशिया के द्वीप सुमात्रा को अलग करता है। दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है, इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इसे अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर करें। यदि आप लोगों को MP police exam 2016, 2017, MP police sub inspector exam 2016, 2017, SSC GD constable exam 2019, इन सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स पेपरों के वीडियोस देखना है या इन सभी एग्जाम्स के लिए मॉडल पेपर के वीडियो देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी वीडियोस की पीडीएफ फाइल मेरा Telegram Channel ज्वाइन करके वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक इक्कीस, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान चिकनकारी कढ़ाई के लिए प्रसिद्ध है? पूछा गया आपसे निम्नलिखित में से कौन सा स्थान चिकनकारी कढ़ाई के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, लखनऊ। लखनऊ चिकनकारी कढ़ाई के लिए प्रसिद्ध है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ, उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और लखनऊ को नवाबों का शहर भी कहा जाता है, तो इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बाईस, निम्नलिखित में से कौन सा मुगल शासक अशिक्षित था? पूछा गया आपसे निम्नलिखित में से कौन सा मुगल शासक अशिक्षित था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, अकबर। मुगल शासक अकबर अशिक्षित था। मुगल सम्राट अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1942 को हमीदा बानू बेगम के गर्भ से अमरकोट में हुआ था। अकबर के दरबार में नौ रत्न से सुशोभित था, जिसमें बीरबल भी शामिल थे। और अकबर महज तेरह वर्ष की उम्र में सम्राट बना था, इसे भी आपको याद रखना है। इसके बचपन का नाम जलालुद्दीन था, इसके पिता का नाम हुमायूं था और हुमायूं का मूल नाम नसीरुद्दीन महमूद था। मुगल वंश की स्थापना बाबर के द्वारा की गई थी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तेईस, हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? पूछा गया आपसे हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, चौबीस दिसंबर को। हाल ही में 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया था। हर साल 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। तो यहाँ आपसे पूछा गया है राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस, तो आपका आंसर होगा 24 दिसंबर को। और यदि आपसे पूछा जाता है हर साल विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका आंसर होगा आपका 15 मार्च को हर साल विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है और राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक 24, घाटीगांव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? पूछा गया आपसे घाटीगांव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, ग्वालियर जिले में। घाटीगांव अभ्यारण्य ग्वालियर जिले में स्थित है। ग्वालियर में झांसी की रानी रानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल भी स्थित है, तो इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक 25, तैराक को पानी में तैरने के लिए कौन सा बल मदद करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है तैराक को पानी में तैरने के लिए इनमें से कौन सा बल मदद करता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, उत्प्लावन बल। तैराक को पानी में तैरने के लिए उत्प्लावन बल मदद करता है। उत्प्लावन बल का सर्वप्रथम अध्ययन आर्किमिडीज ने किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 26, भारतीय संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन एक ऐसे राज्य में नहीं किया जा सकता जिसकी जनसंख्या निम्नलिखित में से किससे अधिक ना हो। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है भारतीय संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन ऐसे किस राज्य में नहीं किया जा सकता जिसकी जनसंख्या किन से अधिक ना हो। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, बीस लाख। भारतीय संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन ऐसे राज्य में नहीं किया जा सकता जिसकी जनसंख्या 20 लाख से अधिक ना हो। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सत्ताईस, निम्नलिखित में से किस ऊतक में कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया इनमें से किस ऊतक में कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, स्क्लेरेनकाइमा। स्क्लेरेनकाइमा ऊतक में कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है, यह पौधों को दृढ़ता प्रदान करता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ध्वनि और प्रकाश तरंगों के बारे में सही है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया इनमें से कौन सा कथन ध्वनि और प्रकाश तरंगों के बारे में सही है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह आपको यहाँ देखना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग होती है तथा प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ तरंग होती है। जो ध्वनि तरंगें होती है वह अनुदैर्ध्य तरंगों का उदाहरण होती है और प्रकाश तरंगें अनुप्रस्थ तरंगों का उदाहरण होती है। प्रकाश की चाल सर्वाधिक निर्वात में होती है, निर्वात में ध्वनि गमन नहीं कर सकती है तथा ध्वनि की चाल सर्वाधिक ठोसों में होती है। तो इन दोनों के बारे में आपको यह जानकारी भी याद रखना है। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक उनतीस, मंदन है। चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है मंदन इनमें से किस तरह का त्वरण है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, ऋणात्मक त्वरण है। मंदन एक प्रकार का ऋणात्मक त्वरण है। यह एक तरह का ऋणात्मक त्वरण है जिससे किसी चलायमान वस्तु की गति कम होने का संकेत मिलता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तीस, संतृप्त हाइड्रोकार्बन को क्या कहा जाता है? पूछा गया आपसे संतृप्त हाइड्रोकार्बन को क्या कहा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, एल्केन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन को एल्केन कहा जाता है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन जिनका सामान्य सूत्र C N H two N plus two होता है, इसमें केवल कार्बन का एक बंध पाया जाता है। उदाहरण है मेथेन, एथेन और ब्यूटेन। इनके बारे में आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए क्विज रखी हुई है जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है। पूछा गया आपसे उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो ऑप्शन में से इसका राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।